दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का RealQuickAnalysis chanel पर। चलिए अब जल्दी से देखते हैं हम अपने आज के रोचक RealQuickAnalysis को। हमारी आज की वीडियो को स्पॉन्सर है श्रीकांत मराठे जी। हमें रेगुलरली सपोर्ट करने के लिए आपको धन्यवाद। दोस्तों, आपको शायद जानकारी हो, दुनिया में सबसे बड़ी कॉटन प्रोड्यूसिंग कंट्री में भारत को गिना जाता है। साथ ही साथ अमेरिका, चीन और पाकिस्तान भी कॉटन का उत्पादन करने वाले दिग्गज देश हैं। लेकिन पिछले कुछ समय में हुआ ऐसा कि जहां एक के बाद एक आए चक्रवर्ती तूफानों के कारण अमेरिका के प्रोडक्शन में आ गई कमी, तो वहीं सूखे और टिड्डियों के कारण पाकिस्तान के कॉटन उत्पादन में भी गिरावट आ गई। इस प्रकार जाहिर है ग्लोबल कॉटन प्रोडक्शन में कमी आएगी और इसी दौरान डॉलर के मुकाबले भारतीय रुपए की वैल्यू भी गिर रही थी। परिणाम स्वरूप इंडियन कॉटन की कीमत ग्लोबली कॉम्पिटिटिव हो गई। बेहद सरल शब्दों में वैश्विक उत्पादन के गिरने के कारण कीमतों में उछाल आया। परिणाम स्वरूप भारत की किफायती कॉटन की डिमांड बढ़ गई। इन्हीं कारणों को मद्देनजर रखते हुए इंडियन कॉटन एसोसिएशन ने अनुमान लगाया था कि अगले एक साल में भारत की कॉटन एक्सपोर्ट में भारी भरकम 63% का इजाफा होगा। इसी बीच प्रेसिडेंट ट्रंप ने चीन पर गिरा दी गाज, जब उन्होंने दुनिया की सबसे बड़े कॉटन प्रोडक्शन कंट्रीज में गिने जाने वाले चीन की एक प्रमुख कंपनी से कॉटन इंपोर्ट पर पूरी तरह से रोक लगा दी। और इस प्रतिबंध का कारण यह था कि अमेरिका ने जांच में पाया था कि यह सिंजियांग की कंपनी बंधुआ मजदूरों का इस्तेमाल कपास की खेती में करती है। वैसे यह बात तो हम सभी को ना जाने कब से पता है कि बंधुआ मजदूरों के दम पर ही चीन ग्लोबल फैक्ट्री बन बैठा है। अब यह बात और है कि दुनिया भर के मानवाधिकार रक्षकों में चीन के खिलाफ चू तक करने की हिम्मत नहीं है। एनीवे, मुद्दे की बात करते हुए प्रेसिडेंट ट्रंप ने जाते जाते चीन पर एक और हथौड़ा दे मारा। ट्रंप साहब के इस निर्णय का महत्व आपको इसी बात से समझ आ जाएगा कि पिछले साल अमेरिका ने चीन से 11 बिलियन डॉलर की कॉटन और कपड़े खरीदे थे। यहाँ पर अमेरिकन कंपनियां जो कि चीन से कॉटन और कपड़े खरीदती थी, उनकी परेशानी बढ़ गई, क्योंकि उनको यह पता हमेशा नहीं रहता है कि किस कपड़े का कपास चीन की उस कंपनी से आया है जिस पर ट्रंप साहब ने बैन जड़ दिया है। इसलिए चूंकि यह प्रतिबंधित कंपनी चीन की एक तिहाई कॉटन का उत्पादन करती है, इसलिए मोटे तौर पर अंदाजा लगाया जा सकता है कि चीन से आने वाले एक तिहाई कपड़े में इस कंपनी का कपास होगा। लेकिन यह निश्चित तौर पर पता लगाना है तो मुश्किल, और वैसे भी चीन कितना बड़ा चालबाज है यह सबको पता है।
यहाँ पर बड़ी बात यह है कि अब अमेरिकन कंपनियां चीन से 11 बिलियन डॉलर की कपास और कपड़े निश्चिंत होकर नहीं खरीद सकती हैं, क्योंकि अब उन्हें हमेशा इस बात का डर लगा रहेगा कि कहीं उन्होंने अमेरिकन प्रतिबंधों का जाने अनजाने में उल्लंघन तो नहीं कर दिया। साथ ही साथ कोरोना की ठोकर खा के भी सभी अमेरिकन कंपनियां ज्ञानी हो गई हैं। अब वह China प्लस वन स्ट्रेटजी पर काम कर रही हैं ताकि भविष्य में फिर कभी एक वायरस उनकी सप्लाई चेन को चोक ना कर दे। हम सभी को पता है Bharat China plus one strategy का एक प्रमुख लाभार्थी है। इस प्रकार से यदि आप सभी चीजों को मिलाकर देखें तो प्राकृतिक आपदाओं के कारण अमेरिका और पाकिस्तान में कॉटन प्रोडक्शन हुआ कम और प्रेसिडेंट ट्रंप के कहर के कारण चीन कॉटन की वैश्विक प्रतिस्पर्धा से बाहर निकल गया। दूसरे शब्दों में ग्लोबल टेक्सटाइल market भारत समेत अन्य देशों के लिए खुला खेत हो गया है, जिसका बस अब लाभ उठाना बाकी है। इसलिए कोई आश्चर्य नहीं है कि कमर्शियल बैंकिंग कंपनी इकरा की रिपोर्ट के अनुसार इस स्थिति में भारत को जमकर लाभ होने वाला है। और भी अच्छी बात यह है कि कपड़े खरीदने वाली कंपनियों ने इंडियन एक्सपोर्टर से बातचीत चालू तक कर दी है ताकि वह अमेरिकन प्रतिबंध से बचने की राह निकाल सके। इस प्रकार साफ-साफ दिखाई दे रहा है कि सभी फैक्टर्स ने मिलकर एक ऐसी स्थिति पैदा कर दी है जिससे भारत के मालामाल होने की संभावनाएं निश्चित रूप से बढ़ गई हैं। देख लीजिए साहब, समय कितना बलवान होता है। Cotton Export के खेल में आज सारे सितारे भारत के पक्ष में चमक रहे हैं। यहाँ पर हम उम्मीद करते हैं कि जैसे जैसे भारत से Cotton Export बढ़ता है उसका लाभ अच्छे भाव के रूप में भारतीय किसानों को भी मिलेगा। नहीं तो कोई मतलब नहीं है यदि इस सुनहरे अवसर का पूरा पूरा लाभ चंद एक्सपोर्टर और दलाल लूट के ले जाएं। अंत में इस वीडियो के स्पॉन्सर श्रीकांत मराठे जी को धन्यवाद देते हुए हम यह वीडियो समाप्त करते हैं।
सो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा, ये था हमारा आज का एनालिसिस। I hope आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, साथ ही अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ आगे शेयर भी कीजिए। ऐसे ही और नए इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए, एनालिसिस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। लास्ट में इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।